हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल technical update में। आज हम बात करने वाले हैं कि फर्दर SSC JE का रिजल्ट कब तक आ सकता है। तो देखिए, आपको जैसा कि पता है, इसका एग्जामिनेशन 9, 10 और 11 अक्टूबर को हुआ था और इसका सी बी टी टू का भी शेड्यूल किया हुआ है 4 दिसंबर को। तो इस हिसाब से यदि हम प्रिडिक्ट करें तो कम से कम एग्जामिनेशन 4 दिसंबर है, तो इससे एक सप्ताह पहले आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा और इससे अनुमान लगाया जा सकता है कि और आपका जो सी बी टी वन का रिजल्ट है फर्दर 15 नवंबर से लेकर 25 नवंबर के बीच कभी भी जारी किया जा सकता है, क्योंकि आप जानते हैं इसके बाद कई सारे प्रोसेस को पूरा करना है, एडमिट कार्ड देना है, स्टेटस देना है, तो और भी कई सारे इसके बीच क्राइटेरिया हो जाते हैं। इसलिए ऐसा मोस्ट चांस है कि आपका जो रिजल्ट 15 नवंबर से लेकर 25 नवंबर के बीच कभी भी जारी किया जा सकता है। फर्दर आप अपना प्रिपरेशन करते रहिए। मेनली क्या है, प्रिपरेशन अभी है, बहुत सारे कैंडिडेट क्या होते हैं, बहुत कम मार्क्स होने के कारण अपने प्रिपरेशन को ब्रेक कर देते हैं या उस पर उतना फोकस नहीं करते हैं। तो आपको ऐसा नहीं करना है, आपको अपना टेक्निकल प्योरली मजबूत कर लेना है, तभी इसमें आपका फर्दर सिलेक्शन होने वाला है। क्योंकि मान लीजिए SSC JE नहीं होता है तो कई सारे और भी एग्जामिनेशन है जिसको यदि आपका प्रिपरेशन हुआ रहेगा तो उसको आप क्रैक कर सकते हैं। तो इसलिए आप ज़रूर से ज़रूर अपना प्रिपरेशन करते रहें। और अभी तो नॉर्मलाइजेशन होना बाकी है, हो सकता है उसमें 5 से 10 नंबर भी कभी-कभी बढ़ जाता है, तो इसलिए आपका सिलेक्शन हो जाए। तो इसलिए आपको बिल्कुल ही पैनिक कभी नहीं होना है। कम मार्क्स आ रहा है या ज़्यादा मार्क्स आ रहा है तो आपको इसके लिए ज़्यादा इशू नहीं क्रिएट करना है। फर्दर आपको अपना प्रिपरेशन करते रहना है। आपका रिजल्ट जो है 15 नवंबर से लेकर 25 नवंबर के बीच कभी भी जारी किया जा सकता है। इसी तरह का अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लें एंड बेहतर एक्सपीरियंस के लिए हमारे टेलीग्राम एंड व्हाट्सएप ग्रुप से जरूर जुड़ जाएं।